है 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 यहां पर आज सुबहर से बारिश हो रही है बहुत हलकी हो रही थी लेकिन अब थोड़ी से तेज हो रही है मौस्म काफी अच्छा हो रहा है घ्र एसा मौस्म होता तो लगता है कर बाहर चलो गोंगे लिगन यूर्ट अब तो बारिश भी हो गई है आरिश नहूं उड़ी से बाहर ओ बादल ऑदल हो घांब को तो अच्छा लगता है है लेकिन हम तो अब भी जाए नहीं सकते हैं अकेले तो कहां ही जाओं जोने आर अकेले अजीब सब लगता है अच्छा नहीं लगता है वो होते हैं तो थोड़ा अच्छा लगता है वो आएंगे साथ पजे जब तक तो काफी अंधेरा हो जाएगा कोई बात नहीं हम ऐसे इंज़ा रहे लते हैं अच्छी में आगा आपके वाइदर दिखाती हूँ हमारे साथ क्या होता था हम जब छोटे थे न और जब बारिश होती थी तो हम लोगों को स्कूल भेजा जाता था लेकिन फिर क्या होता था जैसे हम स्कूल में एंटर की है फर्स्ट पिरिड स्टार्ट होता था वैसे ही बारिश स्टार्ट हो जाती यार क्या होता था यह हमारे साथ पता ने आप सब के साथ भी ऐसा होता था क्या तेढ़े यह का हमें comment section प्लीज अपने आपने experiences कि करें जो कि गारे जहां जाओ DR-102 बारार जाओ जिए हैं मुश्स फियाना जिती आसटीम वेगा जिए बारे जिें को बारा जुदे. पारिश का मौसम हो रहा है और बारिश का मौसम हो और पकोड़े ना बने ऐसा तो होई नी सकता तो मैंने यहां पर यह आलू और प्यास कट कर लिया है तो बस अब पकोड़े बनाने की त्यारी करती हूं चाहिए यह मैंने आपके लिए इसमें तोड़ा सलमाबा को और फुझी लाल मिर्च और इसमें एड कर लिए अपने यह प्यास और यह आलू को अच्छी से मिक्स पर लेंगे इसको अच्छी से पानी से पार के इसे अच्छी से पर देए को और अच्छी अच्छी नहीं है और इसक्राइब ट्रॉब कोई आपके अच्छी मेरा इस ब्लॉग को यह इंस पर एंड करती मैं अगरा आपको मेरा युद्व्लॉग अच्छा लगे तो प्रीस लाइक शेर सब्सक्राब मैं चानल बाबाइड तेक्यों